अभी दो घंटे बाद। क्या नाम है सर आपका?
इनसे
क्या नाम है आपका?
विक्रम कुमार साहू।
आ, क्या लगता है कि जो bjp का पाँच किलो राशन है वो जेडीयू या आरजेडी जो या वीआईपी भारी पड़ेगा कि नहीं?
पढ़ना तो चाहिए,
bjp का भारी पड़ेगा?
पड़ेगा।
लेकिन जो सोशल मीडिया है वो ये दिखा रहा है कि जो टैक्स से पैसा लोग जो सामान खरीदते हैं टैक्स से पैसा जाता है उस पैसे की बदौलत भारतीय जनता पार्टी जो है राशन या जो चीज़ें दे रही है वो तो उसका आ, मामला है। वो कोई एहसान थोड़ी कर रहे हैं।
अभी तो फ़िलहाल में देश दुनिया के लड़ाई चल रहा है, थर्ड वर्ल्ड वार होने वाला है, देश दुनिया इसी में तबाह है।
नहीं हम चुनाव की बात कर रहे हैं आपसे।
चुनाव से अभी उपचुनाव है उसका बात कीजिए।
क्या कहना है चुनाव पे?
उपचुनाव में किसका जीत है?
चुनाव का क्या माहौल है किसकी लहर है?
किसकी लहर है?
चुनाव के माहौल है जो कि आरजेडी भी अपना उनको पूरा लहर है और इसका अच्छा फेमस है और ये और जो है bjp वाले भी है, इनका भी जो है
नहीं लोग कह रहे हैं कि bjp तो फाइट में ही नहीं है जेडीयू और वीआईपी है बस।
दोनों यहाँ दिखाई दे रहे हैं।
पिछली बार ये सीट वीआईपी ने निकाली भी थी।
वो तो अब रिजल्ट आने के बाद ही पता चलेंगे जो कि अब किसका क्या है।
और इस बार भी रमई राम दावा कर रहे हैं कि हम लोग जीत रहे हैं।
रमई राम की ओर से पूरा दावा है जो कि ये सीट ला रहे हैं।
तो आपको क्या लगता है जीत रहे हैं कि नहीं?
संभावना तो है अब आगे।
बेबी कुमारी जी कह रही है हम जीत रहे हैं लेकिन लोग कह रहे हैं कि वो तो तीन और तेरह में कहीं है ही नहीं।
बेबी कुमारी तो पाँच साल रही है, अब तो जो है दुनिया से जो है ऐसे ही लोग अब निगलेक्ट कर रहे हैं, उतना नहीं चाह रहे हैं। और फिर भी जो है अब उनका सत्ता है, पार्टी है, सरकार है, अब इसके लहर से जो है संभावना हो तो।
अच्छा आप किसको वोट देंगे?
अभी तो कुछ नहीं कहा जा सकता है, वो तो जहाँ देंगे वो तो वक्त के बात है।
अच्छा क्या लगता है किसकी लहर है? इस चुनाव में किसकी लहर है यहाँ?
यहाँ तो अभी जिसकी लहर है मगर हम लोग तो आर जे डी के आदमी आर जे डी के वोट देंगे।
आप आरजेडी को वोट देंगे ना?
हाँ बस।
तो लहर आप बताइए ना खुल के कि आरजेडी की लहर जब आप आरजेडी को वोट देंगे।
अब लहर किसकी है वो तो आपको पता लगाना काम है हम तो आर जे डी के वोट देते हैं आर जे डी के देंगे।
चलिए बहुत बढ़िया। आपका क्या नाम है सर?
राम पुकार सिंह।
क्या किसकी लहर है?
यहाँ तो विकास का लहर है।
विकास मतलब कौन?
विकास माने ज़मीनी जो विकास दिखाई पड़ रहा है पब्लिक के बीच में, जो सहानुभूति है।
नहीं लोग कह रहे हैं कि सड़कें नहीं है बिजली नहीं है पानी नहीं है रोजगार नहीं है आप कह रहे हैं विकास की बात कर रहे हैं।
हाँ तो विकास जो करेंगे उनको लोग वोटिंग करेंगे।
तो कौन कर रहा है विकास वही तो पूछ रहे हैं।
अब विकास के लिए तो लोग सोच रहे हैं, जो उम्मीद है आगे देख रहे हैं, पीछे देख रहे हैं, और इससे ज़्यादा क्या बतावे।
अच्छा एक बात बताइए कि भाजपा जो राशन देती है वो अन्य पार्टी के ऊपर भारी पड़ रहा है क्या?
हाँ, राशन जो दे रहा है वो तो अन्य पार्टी पर भारी पड़ रहा है, इसमें कहीं दो मत की बात।
फ्री की चीज़ भारी पड़ रही है,
बिल्कुल बिल्कुल, उनको व्यवस्था देना चाहिए।
मतलब लग रहा है कि आप जो है bjp की लहर लग रही है इस हिसाब से। विकास की बात तो भारतीय जनता पार्टी करती है ना कि सबका साथ सबका विकास।
मगर हर लोगों को मन में हमारे जनता यही है कि जो विकास करेंगे उनको हम वोटिंग करेंगे।
हम्म, लेकिन लोग कह रहे हैं कि भाजपा तो कहीं इस बार तीन और तेरह में कहीं है ही नहीं इस विधानसभा में।
देखिए, समय आने दीजिए, आप है
लोग लोग कह रहे हैं कि बस दो ही पार्टियों की लड़ाई है, भाजपा तो गई चौथे पांचवें नंबर पे।
देखिए, यहाँ का लड़ाई हमारे से ध्यान से भाजपा में और राजद में, ये दो गो में जोन निकाल ले।
अच्छा, क्या अभी वर्तमान में जो सरकार यहाँ पर चल रही है, नीतीश कुमार जी की सरकार चल रही है, क्या क्या लगता है, क्या कुछ विकास का काम हो रहा है कि नहीं हो रहा है?
नहीं, नीतीश बाबू से अधिक जनता दुखी है, क्योंकि कुछ दारू फारू वाला ये सब मामला लेकर धार पकड़ ये वो, माने बहुत लोग दुखी तो हैं, इसमें कहीं तो मत की बात।
हम्म। अच्छा, कुछ ऐसा मुद्दा है कि उस पर बिल्कुल वर्क नहीं हो रहा है, बताएंगे कुछ?
वर्क मान के चलिए कि नलकूप विभाग का वो दिए, उसका कोई माने कोई पंचायत नहीं है जिसमें पूरा हुआ, और सब जगह अधूरा पड़ा हुआ है।
हम्म। हम्म।
कौन सुनेगा बात? ये तो आपके धन्यवाद है सारे पब्लिक के तरफ से कि कम से कम आप इतना के पहुंचा रहे हैं, यही बहुत है।
अच्छा, शिक्षा की क्या व्यवस्था है आपके क्षेत्र में?
शिक्षा की व्यवस्था तो चौपट है, वो में कहाँ, हाँ, उसमें कहीं कोई जान नहीं है, उसमें कहीं जान नहीं है।
बिल्कुल चौपट है।
हमारे नीतीश बाबू पाँच साल में विकास पुत्र के नाम से जाने गए थे, विदेश में भी इनका प्रशंसा होता था, हम लोग भी पाँच छः स्टेट जाते हैं वहाँ भी प्रशंसा होता था।
हम्म।
मगर आज इन्हीं का शासन है जो लोग कुहक रहे हैं।
अच्छा, जीतन राम मांझी जिस समय मुख्यमंत्री थे तो उनका शासन कैसा रहा?
उनके शासन मिला जुला के ठीक है रहा।
हम्म।
हाँ, मिला जुला,
तो क्या लगता है कि नीतीश कुमार से जनता दुखी है, विकास का कार्य नहीं हो रहा है, तो 25 में लगता है कि आप लोग बदल देंगे हैं?
हाँ, इनसे तो दुखी चांस तो लग रहा है, अगर नहीं सुधार करेंगे तो चांस तो लग रहा है।
चलिए, अच्छा, महिलाओं को लेकर के क्या कहेंगे, उनकी सुरक्षा को लेकर के सरकार क्या मतलब कदम कर रही है, सतर्क है?
नहीं, कोई कोई सुरक्षा नहीं है, कोई सुरक्षा नहीं है, कहाँ ही कोई सुनने वाला।
कोई सुरक्षा नहीं है सरकार। ये तो पूरा पूरा जो है इनका आरोप है नीतीश कुमार जी की सरकार के ऊपर, तो इनका कहना है कि कोई कार्य नहीं कर रही है, तो हम चाहते हैं कि नीतीश कुमार जी ये वीडियो देखें और काम करें।
अरे एक भाई साहब, इससे पहले जो आया था ये छः हज़ार वाला जो आता है प्रधानमंत्री योजना वाला, हम उस समय दिल्ली में थे, हम भी अप्लाई किए थे, तो वो हमको कॉल किए, तो हम उनसे पूछा एस एम एस साहब से कि भैया कितना पैसा चाहिए?
जी जी। हम्म। हम्म। हम्म।
आप तो हर वार्ड में एक को दलाल खड़ा किए हैं कि उनके यहाँ पेपर लेकर जाइए, वेरिफिकेशन कराइए।
हम्म।
तो वो कहे कि जे दो हज़ार रुपया चाहिए, फलना आदमी से मिल लीजिएगा। तो हम कहा कि तो मिलने के सवाल कहाँ से आया, हम दो हज़ार रुपये भेज देते हैं, समझे कि नहीं।
हम्म।
वो तो का उनको पूछने लगे तो उनका दलाल जो था कहा कि आओ रामपुकार सिंह है, अरे बच के बच के।
हम्म।
हाँ, उनका रिकॉर्डिंग भी मेरे पास अभी तक मोबाइल में है।
अच्छा, आप सबका साथ सबका विकास की बात कर रहे हैं, लेकिन अभी तो भारतीय जनता पार्टी ने मुकेश सहनी को मंत्री पद से बर्खास्त कर दिया है, तो इसका असर भाजपा पे होगा कि नहीं होगा?
इसका अवसर तो कुछ पड़ेगा,
असर होगा ना इसका, मतलब निकालना नहीं चाहिए था, है?
हाँ कुछ तो पड़ेगा इसमें।
उनका तीन विधायक भी भाजपा में चला गया और एक विधायक उनके जो है गुजर गए थे, जिसकी वजह से उपचुनाव हो रहा है। तो अभी वीआईपी पार्टी तो जीरो पे है बिल्कुल।
अभी तो न कहें कि जय अभी जो मोमेंट देखा जाए अपने अपने दिमाग से, आप तो घूम रहे हैं कि राजद में और इसमें चलेगा bjp में क्या, जहाँ तक चांस लग रहा है क्या भैया? हाँ टकरावे है, हाँ इसमें कहीं से।
हम्म चलिए।
और नलकूप विभाग को जो है कोई पंचायत नहीं है, पूछ लीजिए सारे लोगों से, कहीं फाइनल नहीं है, व्यवस्था अच्छा नहीं है, यही है, देख लीजिए ना, देख लीजिए
अच्छा, सड़कों की क्या व्यवस्था आपके क्षेत्र में? दिखा दीजिए।
यहाँ पर इतना पानी रहता है, इतना पानी रहता है,
कि भर ये पर खिल्ली भर से ऊपर पानी कम से कम रहता है।
हम्म
हाँ एक दिन बारिश हो तब बीस दिन कम से कम पानी जरूर रहेगा।
बेग मुँह देता है तो पानी लग जाता है यहाँ,
हाँ
क्या कह रहे हैं?
बेग मुतता है तो पानी लगता है यहाँ।
अच्छा
हाँ, और और वर्षा तो वर्षा तो खैर बाद की बात रहे, आप साइकिल से वहाँ से यहाँ नहीं आ सकते हैं, बगैर वर्षा हो जाएगा हल्का सा,
कोई देखने वाला नहीं है, कोई सुनने वाला नहीं।
जी जी।
पैदल आना होगा आपको, दोनों तरफ
हाँ बिल्कुल।
आप
दुकान है।
अरे तो इन लोगों को धन्यवाद है कि
आपका क्या नाम है सर? क्या नाम है?
राजीव कुमार।
क्या लगता है किसकी लहर है?
bjp के लहर है।
bjp. लोग कहना है कि bjp तो हार रही है, कहीं प्रचार प्रसार नहीं दिख रहा है,
नहीं नहीं जीतेगी। नहीं है, लेकिन bjp के काम के नाम पर वोट पड़ेगा।
लेकिन bjp ने मंत्री जी को बर्खास्त कर दिया, इसका असर तो होगा।
ये उससे क्या फर्क पड़ेगा, bjp का अपना केंद्र में है ना, वो काम
जि, जिस तरह से जो जातीय समीकरण बना हुआ है, सैनी जो लोग हैं उनके अंदर आक्रोश दिखाई दे रहा है, क्या कहेंगे?
विकास का मुद्दा देखता है, modi जी विकास किए हैं तो सीट जीतना चाहिए।
हम्म नहीं, लेकिन पिछली बार तो एनडीए ने जो है मुकेश सहनी के साथ गठबंधन करके ये सीट निकाला था,
हाँ, ये उन लोगों का अंदरूनी मैटर है क्या।
तो अब लगता है कि बिना गठबंधन के उनके साथ निकाल लेंगे, निकाल सकते हैं।
हाँ निकाल लेंगे, हाँ निकाल सकते हैं।
चलिए बहुत बढ़िया है। आ, जी।
आने आने वाला समय में तो भाई साहब ये बात सही कहे कि क्योंकि लोग नाखुश भी है और विश्वास भी इन पर कर रहा है।
हम्म
वोटिंग के समय हर लोग बोल रहे हैं, मगर वोटिंग के समय जाते जाते उनको वोटिंग जरूर कर रहे हैं कि आगे के विश्वास सही कहें भाई साहब।
अच्छा, एक बात बताइए, bjp जिस तरह से जो है गवर्नमेंट जो सेक्टर है उनका निजीकरण कर रही है, क्या कहेंगे? इससे रोजगार बढ़ेगा कि कम होगा?
देखिए, अभी लोग सरकार पैसा देती है स्टाफ को एक लाख डेढ़ लाख, बहुत तरह के सरकार का गलत पॉलिसी भी है, जिसमें जैसे मान लीजिए कोई रिटायर कर गया है, उसको फिर उतना ही उसका आधा सैलरी पर, जैसे मान लीजिए किसी का पचास हज़ार तनख्वाह है, वो रिटायर कर गया है, फिर भी उसको पाँच साल के लिए एक्सटेंशन कर दिया जाता है, तो उसका पच्चीस हज़ार पेंशन हो गया, आधा सैलरी पच्चीस हज़ार होता है, पचास हज़ार।
हम्म
लेकिन वही यदि नवयुवक को यदि उतना सैलरी देता, बेरोजगारी घट जाता।
हम्म
ये करना चाहिए सरकार को।
अच्छा, अभी अखिलेश यादव जो उत्तर प्रदेश में चुनाव हुए थे, सुनिए सुनिए सुनिए, अखिलेश यादव जी जो है उत्तर प्रदेश के जो चुनाव हुए, उन्होंने कहा कि ईवीएम मशीन में भाजपा गड़बड़ी करके चुनाव जीती है, क्या कहेंगे?
ये तो विपक्ष का मुद्दा रहता है अपना रोटी सेकने के लिए, कभी जीन निकलता है, ये सब गलत बात है।
तो ईवीएम मशीन पे आपको भरोसा है?
हाँ है।
चलिए बहुत बढ़िया। आप लोगों को है ईवीएम मशीन, ईवीएम मशीन पे भरोसा है?
अपना में भी भगवान आ जाते हैं। हाँ बिल्कुल है, बिल्कुल, हाँ एकदम।
बिल्कुल है। लेकिन अखिलेश यादव ने जो तो जो है कहा है कि ईवीएम मशीन में गड़बड़ी होती है।
ये तो उनकी मजबूरी था, ये तो उनकी मजबूरी है, आप भी बुझ रहे हैं भैया, सब लोग बुझ रहे हैं।
आपको क्या लगता है ईवीएम मशीन सही काम करती है?
सही करती है, करती है।
सही काम करती है। आपको?
सब काम एटीएम मशीन बहुत अच्छा काम है।
आपका क्या नाम है?
हमारा नाम पप्पू कुमार सिंह है।
आ, किसको वोट देंगे?
अभी सर देखिए, वोट देने वाला राजनीति तो है, लेकिन
अच्छा, लहर बताइए, लहर किसका है?
bjp में
लहर तो bjp का लहर है, इसमें तो कहीं से दिक्कत नहीं है।
bjp का लहर है पूरा बिना गठबंधन के।
हाँ हाँ है, नहीं वो बिना गठबंधन के लहर तो है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन टकराव तो होबे करेगा, टकराव में तो कोई रोक नहीं है। लहर तो है।
bjp में Yogi बाबा ऐसा काम करने वाला नेता अभी तक ले हुआ नहीं है।
वो अभी अभी पूरे भारत में वैसा नेता भी नहीं है।
Yogi बाबा ऐसा नेता अगर हो जाए तो हम आँख बंद करके अनहार घर में आदमी वोट गिराएगा।
वैसा हो जाता तो बिहार भी सुधर जाता, बिहार भी वैसी हो जाता, लेकिन वैसा नहीं हो रहा है। यहाँ यहाँ बहुत ज़्यादा जो है ना से अपने पेट भरने के
लेकिन आदमी यहाँ विपक्षी आदमी
नहीं, यूपी यूपी में तो Yogi जी की 2.0 सरकार बन गई है।
चक्कर में रहता है। हाँ
2.0 यानी दूसरी बार बन गई है।
हाँ, तो दूसर बार बन गया। अभी तक ले कोई सरकार नहीं बना है जो दो बार बना है, लेकिन उस बार तो दो, दो बार बन गए। वो वो बने तो अपना काम दिखा गए। पहले जोगी बाबा थे, अब बुलडोजर बाबा हो गए, अब उनका तो नाम चल गया वो। अब तो वो जो है सुरक्षा किया तो सुरक्षा को तो मान करेगा सरकार, उसका मान करेगा, उसमें कहीं से दुख नहीं है।
गरीब।
जनता तो हम लोग है जो कमाते खाते हैं।
तो चलिए यहाँ बोचा विधानसभा, जी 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 बताइए बताइए।
अभी bjp का ये छवि है, यदि वो अकेले भी बिहार में लड़ेगी नीतीश कुमार को साइड करके भी, तो पर भी bjp निकल जाएगी। जी
नहीं, बीजे, बीजे, bjp तो जो है हिंदुत्व का नारा देती है, लेकिन भारत जो है धर्मनिरपेक्ष देश है, इस पे क्या कहेंगे?
सही कह रहा है, हिंदू राज्य है यह,
नहीं, हिंदू राज्य है लाना चाहती है, क्या करना चाहती है?
अच्छा है यह, सबका साथ सबका विकास है, हिंदू भी वही है, मुसलमान भी है, सबका खून तो वही है। तो वो जो अपना अपना अथी करे, लेकिन सब तो एक ही है ना।
तो देखिए यहाँ पर लोगों के अंदर जो है अभी क्लियरिफिकेशन नहीं है और ये लोग दावा कर रहे हैं कि भाजपा की यहाँ सरकार बन रही है, इस बार बिना गठबंधन के यहाँ पर जो है ये सीट भाजपा निकालेगी। और अभी सबसे बड़ी पार्टी बिहार के अंदर ऑलरेडी भाजपा बन चुकी है, क्योंकि मुकेश सहनी जो VIP party उनका तीन विधायक वहाँ चला गया, पहले चौहत्तर था अब सतहत्तर हो गया। अगर ये सीट भी भाजपा की झोली में चली जाती है तो उनके पास अठहत्तर सीटें हो जाएंगी, जो अभी भी बिहार की सबसे बड़ी पार्टी है और आने वाले समय में बड़ी पार्टी बनेगी, ऐसा इन लोगों का दावा है। और यहाँ पर और कोई पार्टी जो है बाजी नहीं मार रही है, सिर्फ और सिर्फ भाजपा ही यहाँ पर बाजी मार रही है। आप लोग बड़े बने रहिए VIP News Today के साथ में, हम लोग आपको दिखाते रहेंगे ग्राउंड की वो हर रिपोर्ट टाइम टू टाइम। सुबह सबसे पहले आप लोगों को ये रिपोर्ट मिलती रहेंगी एक एक सिद्धार्थ के साथ में। धन्यवाद।